इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Clean and dry intimate cleansing foam wash tea tree oil, wheat germ oil, aloe vera, mint oil, प्राकृतिक दूध के अर्क और विटामिन बी तीन जैसे हाथ से चुने गए प्राकृतिक अवयवों से समृद्ध है। यह अंतरंग त्वचा को धीरे से साफ, चमकीला, मॉइस्चराइज और पोषण देता है। खुजली, जलन और सफ़ेद स्राव का कारण बनने वाले कीटाणुओं से आपकी रक्षा करना। पूरे दिन ताज़ा और आरामदायक महसूस करने के लिए बस फोम का एक टुकड़ा और इसे धो लें। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, स्वच्छ और सूखा फोम वॉश आपको एक शानदार अंतरंग देखभाल अनुभव प्रदान करता है, क्योंकि यह आपके अंतरंग क्षेत्र को धीरे से साफ, चमकीला, नमीयुक्त और पोषित करता है। दो, रोगाणु विरोधी गुणों से भरपूर प्राकृतिक टी ट्री ऑयल आपकी अंतरंग त्वचा पर एक प्राकृतिक अवरोध बनाता है, जो इसे जलन, चकत्ते और गंध से बचाता है। तीन, प्राकृतिक विटामिन ई से समृद्ध गेहूं के बीज का तेल प्रकृति में एंटीसेप्टिक और सूजन रोधी है। यह आपकी संवेदनशील अंतरंग त्वचा पर एक प्राकृतिक अवरोध बनाता है, इसे कीटाणुओं से बचाता है और आपको भीतर से स्वस्थ रखता है। चार, जीवाणुरोधी गुणों से भरपूर एलोवेरा खुजली और जलन को शांत करता है। पाँच, एंटीसेप्टिक गुणों वाला ठंडा पुदीना तेल चकत्तों को ठंडा करता है और ताजगी देता है। छह, पौष्टिक प्राकृतिक दूध के अर्क हमारी संवेदनशील त्वचा द्वारा तुरंत अवशोषित हो जाते हैं। ये स्वाभाविक रूप से हमारी त्वचा के स्व उपचार पीएच संतुलन को बहाल करने में मदद करता है। घर्षण, पसीने और तंग कपड़ों के कारण होने वाली त्वचा की रंजकता को भी हल्का करता है। सात, ब्राइटनिंग विटामिन बी तीन अंतरंग क्षेत्र में घर्षण के कारण होने वाले रंजकता को कम करने के लिए चिकित्सकीय रूप से सिद्ध है। आठ, मॉइस्चराइजिंग ग्लिसरीन शुष्क त्वचा को हाइड्रेटेड और नमीयुक्त रखता है। नौ, पौष्टिक नारियल का अर्क त्वचा के पीएच संतुलन को बनाए रखता है और शुष्क त्वचा से होने वाली खुजली को कम करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।